फ्रेंड्स, अगर आप उपवास में साबूदाना की खिचड़ी, मोरिया की खिचड़ी खा खा कर परेशान हो चुके हैं तो चलिए आज देखते हैं नई रेसिपी, यानी कि डोसे की रेसिपी, फरारी डोसा बनाने की रेसिपी आज हम देखते हैं। Hey all of you, welcome to my cooking blog. I hope you all are doing well. तो चलिए देखते हैं रेसिपी कैसे बनती है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे छोटा एक कटोरी ले ली है, उस कटोरी से नाप कर मैंने सारी चीज़ें ली है। तो एक कटोरी मैंने यहाँ पे साबूदाना ले लिया है और तीन कटोरी यहाँ पर मैं लूँगी मोरिया, जिसकी हम खिचड़ी बनाते हैं वो मोरिया। <clears throat> वो मैंने तीन कप यानी कि तीन कटोरी मैंने ले ली है। तो ये सारी चीज़ें आप मेज़र करके लोगे तो बहुत ही अच्छा डोसा बनकर तैयार होगा फ्रेंड्स। अगर आप इस प्रकार से एक बार डोसा बनाओगे ना तो फ्रेंड्स यकीन मानिए आप बार बार यही डोसा बनाओगे फरार में। तो इस प्रकार से इसे हमें अच्छे से मिक्सी में दर, पीस लेना है, दरदरा नहीं होना चाहिए, फाइन पाउडर बनना चाहिए ये। तो ये अभी प्रॉपर पीस गया है। तो मैं इसके अंदर दही डालूँगी। दही मैं एक कटोरी भर के डाल रही हूँ जो मेरे पास ब्लेंड किया हुआ है। उस आप चाहो तो यहाँ पे छाछ भी ले सकते हो, चार कटोरी आप छाछ भी नॉर्मल वाला ले सकते हो, ज़्यादा खट्टा ना हो। खट्टा होना चाहिए लेकिन ज़्यादा खट्टा नहीं, इस प्रकार का फ्रेश होना चाहिए तो टेस्ट अच्छा आएगा। तो यहाँ पे हम डालेंगे दही और पानी। तो मैंने इस प्रकार से डाल लिया है। मैंने दो कटोरी पानी डाला, एक कटोरी दही डाला और इसे अच्छे से ब्लेंड किया। तो अभी ये प्रॉपर ब्लेंड नहीं हुआ है, तो अभी मैं फिर से इसके अंदर दो कटोरी पानी ऐड करूँगी और इसे अच्छे से ब्लेंड करूँगी। इसे हमें एकदम अच्छा प्यूरी बनाना है। तो देखिए एकदम हमारे इसे वाटरी बनाना है। ये जो बैटर है हमारे एकदम वाटरी होना चाहिए। तो इसे हम अच्छे से ब्लेंड करेंगे पहले, उसके बाद हम आगे की प्रोसेस करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो रेसिपी को लाइक कीजिए, अगर चैनल पे सब नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। देखिए इस प्रकार से हमने बैटर को अलग निकाल लिया। अभी इसी जार को धोकर मैं इसी के अंदर इसके लिए चटनी बनाऊंगी। हम फरारी चटनी भी बनाएंगे ताकि डोसा के साथ हम उसे सर्व कर सकें। तो यहाँ पे मैं डोसा के साथ आलू की सूखी भाजी और चटनी के साथ सर्व करूँगी। तो सूखी भाजी की रेसिपी मैंने ऑलरेडी पहले दी हुई है, तो आप उस प्रकार से बना सकते हो। और ये चटनी भी मैं आपको बता रही हूँ। तो इसे बैटर को इस प्रकार से हमें अच्छे से हिला लेना है और ज़रूरत पड़ेगी तो हम आगे इसके अंदर पानी फिर से दोबारा ऐड करेंगे। तब तक के लिए हम यहाँ पे पहले जब तक चटनी बनाते हैं हम इसे ढककर 10-15 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे ताकि साबूदाना जो है अच्छे से फूल जाए। उसके बाद इस जार के अंदर हम ले लेंगे पीनट्स जो मैंने पहले रोस्ट करके रखा हुआ था तो एक मुट्ठी यानी कि वन हैंडफुल यहाँ पे हमने पीनट ले लिया है और एक कप यहाँ पे हम लेंगे कोरिएंडर जो मैंने अच्छे से धोकर वॉश कर लिया था। आप चाहो तो यहाँ पे मिंट भी डाल सकते हो, लेकिन मेरे पास नहीं थी तो मैं बस सिर्फ कोरिएंडर से ही बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने एक मुट्ठी यानी कि वन हैंडफुल यहाँ पे मैंने कोकोनट भी ले लिया है। कोकोनट मेरे पास फ्रेश नहीं था, लेकिन ये फ्रोज़न वाला फ्रेश कोकोनट है मेरे पास। यहाँ पे मेरे पास जिंजर नहीं था तो मैंने जिंजर का पाउडर लिया हुआ है। आपके पास अगर जिंजर फ्रेश हो तो आप वो भी एक टुकड़ा डाल सकते हो। तो इस प्रकार से ये चीज़ें ले लेनी है। और ये जो जीरा है मैंने साबुत लिया है, आप यहाँ पे रोस्टेड जीरा भी यूज़ कर सकते हो, उसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और फिर मैंने यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग दो पिंच के करीब नमक डाल दिया है। नमक आप अपने अनुसार, स्वाद अनुसार डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पे हमने डाल दिया है दही। और फ्रेंड्स यहाँ पे हमने हरी मिर्च भी डालनी है, वो मैं आपको दिखाना भूल गई हूँ। हरी मिर्च भी इसके अंदर मैंने दो से तीन डाल दी है और थोड़ा सा दही डाल दिया है ताकि इसके अंदर खट्टापन आए। अगर आप दही स्किप करना चाहते हो तो यहाँ पे आप लेमन जूस डाल सकते हो। एक चम्मच आप भर के आप यहाँ पे लेमन जूस डाल दें। अगर लेमन जूस नहीं डाल रहे हो तो दही डालें और इसे पीस ले। उसके बाद इसके अंदर थोड़ा सा ज़रूरत के हिसाब से हमें पानी डालना है। चार से पाँच चम्मच पानी डालें और उसे अच्छे से ब्लेंड कर ले तो हमारी फरारी चटनी बनकर तैयार हो गई। देखिए कितनी यम्मी बनकर तैयार हुई। ज़रूरत लगे तो आप इसके अंदर पानी फिर से ऐड कर सकते हो और टेस्ट करके आप यहाँ पे नमक मिर्च देख सकते हो। अगर कुछ कम लगे तो आप ऐड कर सकते हो। तो इस प्रकार से चटनी हमारी बनकर तैयार हो गई है। तो हम आगे की प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। तो इस चटनी को पहले हम बाउल के अंदर निकाल लेंगे और उसे साइड पे रख देंगे। उसके बाद हम ने जो बैटर बना रखा था उस बैटर को ले लेंगे। वैसे फ्रेंड्स ये रेसिपी आप लोग कहाँ कहाँ से देख रहे हो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताएँ फ्रेंड्स, ताकि मुझे भी समझ में आए कि आप लोग मेरे व्यूवर्स कहाँ कहाँ से हैं। देखिए वो जो बैटर हमने बनाया था उसमें से मैंने थोड़ा सा बैटर अलग बाउल के अलग बोल के अंदर मैंने निकाल लिया है। उसके अंदर मैंने थोड़ा सा कोरिएंडर डाल दिया है कटा हुआ और थोड़ा सा यहाँ पे मैंने साबुत जीरा डाला है। वैसे फ्रेंड्स आप चाहो तो यहाँ पे चिली फ्लेक्स और काली मिरी का कूटा भी आप यहाँ पे डाल सकते हो अगर आपको पसंद है तो, लेकिन मुझे नहीं पसंद है मेरे बेटे को पर्सनली, तो इसलिए मैं यहाँ पे ये दो चीज़ें ही सिर्फ डाल रही हूँ। देखिए थोड़ी सी काली मिरी भी मैं डाल देती हूँ, लेकिन चिली फ्लेक्स मैंने नहीं डाला है, तो आप चाहो तो यहाँ पे वो डाल सकते हो।
ये सारी चीज़ें हमें डालकर फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और ध्यान रखना है कि हमारा जो बैटर है वाटरी होना चाहिए। बैटर हमारा वाटरी होगा तो ही हमारा डोसा अच्छे से बनकर तैयार होगा। तो इस प्रकार से हमने पानी ज़रूरत लगी तो हमने ऐड कर लिया था। तो आप भी, और जब भी आप डोसा फैलाए तो इस प्रकार से पैन को पहले ऑयल से ग्रीस कर ले और जब भी बैटर फैलाए तो बैटर को हिलाए प्रॉपर से, ताकि जो नीचे की साइड बैठ गया हो वो अच्छे से हिल जाए और मिक्स हो जाए। देखिए इस प्रकार से हिला लेना है और हमें बाहर की ओर से अंदर हमें डोसा फैला लेना है। देखिए, और इसे चारों ओर घुला घुमा लेंगे तो हमारा डोसा बनकर तैयार हो जाएगा। इस प्रकार का पैन होगा ना तो आप अच्छे से बना पाओगे। वैसे डोसे की डोसे की तवी पे भी आप अच्छे से फैला सकते हो, लेकिन मुझे ये अच्छा लगता है तो मैं इसी के अंदर बनाती हूँ। तो इस प्रकार से मैं गोल घुमा लूँ तो डोसा का जो बैटर है चारों ओर घूमकर हमारा बैटर अच्छे से सेट हो जाएगा। देखिए तो इस प्रकार से हमें ये बैटर घुमा लेना है और आप थिकनेस अपने अनुसार कम ज़्यादा पतली मोटी कर सकते हो। और जब भी ये सीख जाएगा तो इसकी साइड जो है ना छोड़ने लगेगी, तो हमें समझ में आ जाएगा कि देखिए ये साइड छोड़ने लगा है, तो हमें समझ में आ चुका है कि हमारा डोसा अच्छे से कुक हो चुका है। और हमें इसे एक ही साइड कुक करना है, दूसरी साइड हमें नहीं करना। वैसे आप चाहो तो दूसरी साइड कुक कर सकते हो, लेकिन मैं सिर्फ एक ही साइड में इसे कुक करती हूँ। तो इस प्रकार से कुक हो जाए वन साइड, उसके बाद इसे हमें निकाल लेना है और हमारा डोसा जो है बनकर तैयार हो चुका है। तो देखिए इस प्रकार से बना ले। और फ्रेंड्स आप ज़रूर से एक बार इस प्रकार से ट्राई करें, मज़ा आने वाली है, गारंटी है मेरी। तो देखिए, और आप सब इस साबूदाना और मोरिया में से और दूसरी कौन-कौन सी रेसिपी बनाते हो ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताएं, ताकि मुझे भी कुछ नया आइडिया आए। और फरारी रेसिपी आप कौन-कौन सी बनाते हो ये भी मुझे ज़रूर से कमेंट में बताएं फ्रेंड्स। तो देखिए हमारा डोसा जो है बनकर तैयार हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे, उसके बाद इसे हम सर्व करेंगे। वैसे मैंने यहाँ पे इस डोसे को आलू की सब्ज़ी और चटनी के साथ सर्व किया है और साथ में थोड़ा सा मैंने गाजर का हलवा भी रखा है, क्योंकि जो मैंने पहले ही बनाकर रख लिया था तो फरार में हम वो तो खा सकते हैं ना, तो इसलिए मैंने वो भी स्वीट में रख दिया है साइड में। देखिए ये डोसा कितना यम्मी बनकर तैयार हुआ है, आप देख सकते हो। इसे इस चटनी के साथ ऐसे भी आप खा सकते हो और आलू की सब्ज़ी तो है ही, तो बन गया ना हमारा पूरा डोसा प्रॉपर। आप इस प्रकार से बना सकते हो फ्रेंड्स। तो चलिए।